और उत्तर प्रदेश की सियासत से इस वक्त की एहम अपडेट आ रहे हैं कल मैनपुरी में सियासी पारा हाई रहने वाला है क्योंकि मैनपुरी की चारों विधानसभा सीटों पर अखलेश यादब की जनसभाए होनी है खास बात ये है कि नेता जी मुलाइम सिंग यादब भी जनसभा को संबोधित करने के लिए मैनपुरी पहुच रहे हैं तो इस वक्त की बड़ी अपडेट है मुलाइम सिंग यादब 2022 के चुनावों में अपनी पहली जनसभा करने के लिए मैनपुरी पहुच रहे हैं अखलेश यादब के लिए बोट मांगेंगे मुलाइम सिंग यादब और करहल के चापरी तिराहे पर जनसभा को संबोधित करेंगे मुलाइम सिंग यादब आपको बता दें कि लोकसभा चुनावों के दोरान भी मुलाइम सिंग यादब ने मैनपूरी में ही जनसभा कीती और अब मुलाइम सिंग यादब की पहली जनसभा विधान सभा चुनावों को लेकर के मैंनपूरी में ही होने जा रही है अखलेश यादब के लिए वोट मांगेंगे करहल में चापरी तरहे पर जनसभा को संबोधित करेंगे समाजवादी पार्टी के जलाध्यक्ष ने बताया है कि आज ही मुलाइम सिंग्यादब का कारिकरम तै हुआ है अखलेश यादब के साथ एक ही मंच पर दिखाई रेंगे मुलाइम सिंग्यादब और पार्टी कारेकरताओं के साथ-साथ उत्तर प्रदेश को लेकर क्या कुछ कहेंगे इस पर उनसभी की नजर ठिकी हुई है विदानसभा चुनावों के दौरान मुलाइम सिंग्यादब की पहली जनसभा है मेनपुरी को मुलाइम सिंग यादब की कर्मिस्थली माना जाता है और मुलाइम सिंग यादब कल मेनपुरी में हुंकार भरेंगे अखलेश यादब के लिए जन समर्थन जुटाएंगे और अखलेश यादब के साथ मंच साझा करते हुए कारेकरताओं के साथ साथ मैनपूरी के वोटर्स को अपना संदेश देंगे इस वक्त की सियासी अपडेट बड़ी है ये मैनपूरी की चारों विधानसभा सीटों पर अखिलेश यादव कल जनसभाएं करेंगे और मुलाइम सिंग्यादव भी करहल में जनसभा को संबोधित करेंगे इस वक् ये बड़ी एहम अपडेट है मैनपूरी में कल मुलाइम सिंग यादब मौजूद रहेंगे अकलिश यादब के साथ मंच साजा करेंगे और एक जनसभा को संबोधित करेंगे मुलाइम सिंग यादब 2022 के चुनावों में अपनी पहली जनसभा करने के लिए मैनपूरी पहुच रहे हैं अकलिश यादब के लिए वोट मांगेंगे मुलाइम सिंग यादब और तरहल के चापरी तिराहे पर जनसभा को संबोधित करेंगे मुलाइम सिंग यादब आपको बता दें कि लोगसभा चुनावों के दोरान भी मुलाइम सिंग यादब ने मैंनपूरी में ही जनसभा कीती और अब मुलाइम सिंग यादब की पहली जनसभा विधान सभा चुनावों को लेकर के मैंनपूरी में ही होने जा रही है अखलेश यादब के लिए वोट मा और पार्टी कारेकरताओं के साथ साथ उत्तर प्रदेश को लेकर क्या कुछ कहेंगे इस पर उन सभी की नजर टिकी हुई है।